आज की recipe है बिहार और यूपी का फेमस ओल की चोखा या सूरन की चोखा। नमस्कार, मैं हूं तृप्ति और हमारे यूट्यूब चैनल tripti recipe में आप सभी का स्वागत है। सूरन या oal ka chokha बनाने के लिए यहाँ पे हम ओल लिए हैं, जिसे साफ पानी से धो लिए हैं। धोने के बाद इसे हम दो भाग में कट कर लेंगे और काटने के बाद इसे हम छोटे-छोटे टुकड़े में काट लेंगे। इसके बाद प्रेशर कुकर में डाल के दो सीटी आने तक इंतज़ार करेंगे। अब हम इसका छिलका उतार लेते हैं और इसे स्पून के हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर है तो उससे भी मैश कर सकते हैं, नहीं तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ पे 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, दो हरी मिर्च जिसे कूट लिए हैं। आप चाहे तो इसे बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। स्वाद के अनुसार नमक, एक चुटकी अजवाइन और एक बड़ा चम्मच अचार का मसाला। ये आम के अचार मसाला है जिससे ओल की चोखा में काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और आधा नींबू का जूस और साथ में एक बड़े चम्मच कच्ची सरसों का तेल और बारीक कट किया हुआ हरा धनिया डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, कच्चे सरसों का तेल डालने से जब हम oal ka chokha बनाते हैं तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और सारे मिश्रण को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मात्र दो मिनट में oal ka chokha बनकर तैयार है। खाने में काफ़ी चटपटा लगता है। और अब हम इसे बाहर प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे आप रोटी, चावल या पराठे के साथ खाइए तो काफ़ी टेस्टी लगता है और खाने का टेस्ट दोगुना बढ़ जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आज की recipe आपको पसंद आई होगी। तो हमारे वीडियो के नीचे लाइक, कमेंट और शेयर करना न भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।